टॉपिक है आज हमारा टॉपिक है इंफ्रस्टॉकचर ऑन द濼 फिंडिपेंड़नेंगेंडेंट के टाइम पे हमारा इंफ्रस्टॉकचर कैसा था वो हम लोग डिसकस कर रहे हैं तो यहां लिखा है इंफ्रस्टॉकचर का मतलब दो elements है, एक तो है economic changes और एक है social changes मतलब एक तो आपकी economy में क्या change लाता है वो infrastructure ऐसी कौन कौन सी चीज़े हैं जो आपकी economy में change लाती है, तो इसने लिखा जैसे means of transportation, goods को लाने ले जाने के लिए जो transportation चाहिए communication, banking और power energy banking और power energy ठीक है, तो ये सारी चीज़े हमारी economy में change लाती है और कुछ element होते हैं जो social changes होते हैं, जो society में change लाता है, जैसे कि educational growth healthcare facilities में growth, housing facilities, ये आपकी society में change लाता है, ये सामाजिक बदलाव लाते हैं, ये सारे infrastructure, ये हमारे किसी भी country के growth और development के foundation होते हैं, जिस country में means of transportation communication, banking, power energy, ये सब जो है, वो बहुत अच्छे से develop हो रहे हैं, आप ये कहोगे कि economical, वो country जो है उसकी economy बहुत strong है, उसकी economic growth हो रही है, और जहाँ पर education अच्छा है, health और housing facilities अच्छी है, मतलब वहाँ पर social changes हो रहे हैं, तो ये इस तरीके से infrastructure को समझा जाता है, इसके बाद आप देखोगे, इसमें आपके पास आ रहा है, next चीज है, एक सिकन, मुझे थोड़ा सा reverse ले जाना पड़ेगा, ये इस तरीके से, अब देखी, इसने यहाँ पर एक चीज लिखे हैं हमारे लिए, the state of India's infrastructure on the eve of independence can be described in term of the following observation, तो ये कह रहा है, कि आपका जो इंडिया है, उसका infrastructure को इस तरीके से समझा जा सकता है, जो कि independence वाले time पर था, देखना, पहला point, railways were developed to transport finished goods from Britain to the interior of the colonial India, यानि railway को developed किया गया था, कि Britain से finished goods हम इंडिया में लेकर, हाँ, बच्चों सुनो, जो first वाला point है, वो ये कहता है, कि railway को developed किया गया था, ब्रीटेन से finished goods इंडिया के अंदर लाने के लिए, ताकि उनका finished goods को sell करने का जो market है, वो wide हो सके, और आगे लिखा है, it aimed at widening the size of the market for the British product in India, उनका railway को लाने के पीछे का जो motto था, वो ये था, कि उनके ब्रीटेन के product के लिए, उनको एक market मिल सके, जहां पे वो अपने product को बेज सके, तो अपने market को wider कर रहे थे, जहां पे उनका goods बिख सके, तो इंडिया से बड़ा market उनको कहीं नहीं नजर आया, ताकि हम यहां से raw material, इंडिया से raw material ब्रीटेन ले जाए, और ब्रीटेन से finished goods इंडिया में ले करके, आपको पता है, ship सबसे सस्ता source होता है, जब आप ship के थूँ, goods एक country से दूसरी country में बेजते हो, तो काफी सस्ता पढ़ता है, बट बहुत time consuming होता है, और यही aircraft के थूँ बेजते हो, तो वो काफी महंगा होता है, और less time consume करता है, same day delivery भी हो जाती है, दो दिल में भी हो जाती है, तो यह कह रहा है कि ships के थूँ, इन्होंने ports डवलप किये, ताकि इंडिया से raw material, ब्रीटेन आसानी से ले जाया जा सके, और ब्रीटेन से finish goods इंडिया में आसानी से लाया जा सके, फिर third point है, post and telegraph को develop किया गया, to enhance administrative efficiency, यानि administrative, आप किसी country को अगर control कर रहे हो, तो आपके पास post और telegraph का जो facility होता है, यह आपके administrative efficiency को बढ़ाता है, मतलब बाच्चित करने का जो जरिया, पहले phone तो हुआ करते नहीं थे, पहले telegraph ही बेजा करते थे, post ही बेजा करते थे, letter ही बेजा करते थे, तो यह administrative efficiency को बढ़ाता है, फिर इन्होंने roads को develop किया, to facilitate transport of raw material, transportation of raw material from different part of the country to the port, यानि इंडिया की अलग-अलग जगों से, raw material को लाकर के, ports तक पहुचाने के लिए, इन्होंने roads को develop करवाया, देखो, इन्होंने काफी सारे development करवाया, लेकिन उनके पीछे वज़े, सिर्फ, Britain की government को benefit पहुचाना था, इंडिया के लिए कुछ नहीं किया, समझे, फिर यह बुलता है, briefly, some modest infrastructure change in the economy during the British Raj, हम यह मानते हैं कि कुछ इन्होंने अच्छे infrastructure डवलप किये हैं, लेकिन, इसके पीछे जो उनका motive था, वो इंडिया की एकनॉमी को develop करना नहीं था, राधर, इट वास देखो इन डवलप्न अफ ब्रिटिश कॉलोनी, इट ब्रिटिश एकनॉमी, इन्डिया की एकनॉमी का शोशन करके, वो चाहते थे कि ब्रिटेन की एकनॉमी जो है, उसकी ग्रोथ हो, डवलप्नेंट हो, यह इसलिए, हाला कि यह positive contribution हो उनके, लेकिन इसके पीसे का जो मोटो है न, वो इन्डिया की एकनॉमी के डवलप्मेंट के लिए नहीं है, आगई बात समझ में, अब देखिए, एक कॉशन बनता है, यह railways को लेकर के, कि इन्डिया में railways का क्या impact हुआ, तो हम दोनों चीज़ों में देखेंगे, इसके कुछ positive points भी पढ़ेंगे, negative points भी पढ़ेंगे, सबसे पहले, railways facilitated commercialization of agriculture, देखो railway के आने से, जो farmers की जो crops थी, उसको वो बेचना start कर चुके थे, यानि commercialization हो चुका था agriculture का, यानि agriculture product अब बजार में बिखते थे, as goods could then be moved to distant places, goods को एक जगे से, दूसरी जगे पर हम railway के थूरू बेच सकते थे, आपको आज भी पता है, railway से कैसा source है, जिसके थूरू आप दिखोगे, country के हर कोने में goods को पहुचाया जाता है, सबसे सस्ता है ये भी, ठीके, तो पहले आपको पता होगा, आपने पढ़ा था, पिछले अपने industrial sector की बात कर रहे थे, agriculture sector की बात कर रहे थे, तो जो British government थी, उसने क्या किया, कि इंडिया के farmers को कहा, कि आप जो पहले subsistence farming करते हैं, वो छोड़गर के अब आप क्या करो, cash crops grow करना स्टार्ट करो, जिससे इंडी को हुआ, जिसको आप बेच सकते हो बाजार में, ठीक है, तो इस तरीके से उन्होंने बोला था, तो ये वाली चीज इसने लिखा है, कि railways को, इंडी कल्चर का commercialization स्टार्ट हुआ, क्योंकि goods एक जगे से, दूसरी जगे तक आप move कर सकते थे, this implied a modest change in the outlook of the farmers, इससे जो farmers का outlook है, वो बदला, वो पहले सोचा करते थे, कि भे हम खेती बाड़ी केवल अपने परिवार को चलाने के लिए करते, लेकिन जब उन्हें दिखा कि आप इसको बेच करके पैसा भी गवा सकते हो, तो उनका ये वाला mindset हो गया, अब उन्होंने farming को एक business की तरह ट्रीट करने लगे, राधर देना merely as a source of subsistence, जिसको केवल वो पहले अपने घर को चलाने के लिए farming क्या करते थे, अब उसको as a business वो देखने लगे, तो ये सबसे बड़ा change हुआ, अब इसके positive impact क्या थे railways के इंडिया में आने से, सबसे पहला positive impact, railway facilitated as expansion of domestic market, accordingly export and import of the country, showed a significant rise, समझो, railways के आने से, हमारा domestic market बड़ा, exports भी हम यहां से करने लगे, दूसरी countries को, यह नि ब्रीटेन को almost 50% से ज़या तो हम ब्रीटेन को करते थे, और imports भी करने लगे, ठीके, तो इससे एक significant rise हुआ हमारे market में, हमारा market थोड़ा बड़ा हुआ, पहला point, दूसरा point है, railways facilitated commercialization of agriculture, यह पूरा उपर वाला point है, बैएक बार पढ़ देता हूँ आप लोगों के लिए, तो railway promote, railway facilitated commercialization of agriculture as goods could then be moved to distant places, railway ने commercial agriculture की commercialization को start करवाया, क्योंकि goods एक जगे से दूसरी जगे तक हम लोग easily move कर सकते थे, this implied a modest change in the outlook of farmer, and they start viewing same-to-same, same-to-same line लगी वह यह वाला, कि farmers का outlook बदला, farmers पहले उसको केवल अपने घर को चलाने के लिए farming करते थे, subsistence farming करते थे, उनका outlook बदल करके, उनोंने farming का as a business treat करने लगे, तो यह railway क्या आने से हुआ, correct बात है, इसके बाद जो third point है, वो है, railway enable people to break the barriers of distance, and undertake journey to far off places, railway ने आ करके, लोगों के बीच के जो distance उसको कम कर दिया, क्योंकि लोग एक जगे से दूसरी जगे पे, अपने relative से, आसानी से मिल सकते थे इस से, this promoted culture affinity among the countrymen, इसने जो country है, उसमें एक ऐसा spirit लेकर के आया, कि हम हर culture को देखने लगे, ठीक है, फॉर्थ पॉइंट, faster movement of food grain, across different parts of the country, अपनी country के अलग-अलग parts, बहुत तीजी से move होने लगा food grain, क्योंकि railways की वज़े से, और इस से, जहां पर famine सायवा था, बुखमरी आईवी थी, उस जगे पर जो है वो, बहुत तेजी से food पहुचाया गया, food supply could reach the people, before they were driven to starvention, यानि, लोगों तक हम पहले ही food grain पहुचा सकते थे, हम उनके, मतलब, वहाँ पर अकाल पढ़ने की weight नहीं कर रहे थे, समझे, बुखमरी का weight नहीं कर रहे थे, कि लोगों के पास खाने को कम पढ़े, फिर हम पहुचा है, अब हमारे पास railway आचुका था, कि हम उनको उस जगे पहुचा सकते थे, ये तो बात थे, इसके positive impact की, अब बात करते हैं, negative impact क्या थे, सबसे पहला, railway ने contribute, railway contributed to colonial exploitation of Indian economy, railway के आने से, हमारे इंडिया की, economy का exploitation हुआ, क्योंकि हम यहां से, because primary goods, that is raw material, could then be easily transported from the field, and the farms, to the ports of the purpose, of to export the British economy, हमारे यहां से, हमारे farm से, primary product, जो है, जो farm के product थे, या जो भी crops थी, वो इंडिया से, ब्रिटेन में export कर सकते थे, इन railways के तुरू, railway उनको port तक पहुचाने का काम करता था, ठीक है, and finished goods, coming as an import to the Indian economy, could be easily be transported, to the interiors of the country, for the purpose of sale, और finished goods, जो ब्रिटेन ने बनाये थे, वो हमारी इंडिया में आसानी से लाये जा सकते थे, ठीक है, does the spread of railway, led to spread of the domestic market, for the British product, इस प्रकार से, जो railway था, उसने domestic market को क्या किया, मतब British product को domestic market में, railway ने फैलाया, ठीक है, तो ये हमारे यहां पे, negative impact हुआ, पहले आपको इतना समझ आता है क्या, ये वाली चीज़ अगर clear होती है, तो हम लोग आगे चले, देखिए, इसके बाद ये impact है न, ये impact है, और इसके बाद हम लोग चलते हैं, छोट आसा point बचा है, was there any positive impact of the British rule in India, ये question भी पूछा जाता है बई, कि क्या positive impact रहा क्या British का, Britishers का इंडिया में, इसका answer लिखने का तरीका देखना, पहले लिखते हैं, certainly not, if the impact of the British rule is studied with reference to motive to the British government in India, अगर हम British government के motive के according बात करें, तो Britishers ने किसी तरीकी का कोई positive impact नहीं डाला, because motive हमेशा उनका, Britain की economy को develop करने का होता था, तो इस हिसाब से तो उन्होंने कोई positive impact नहीं दिया, but, सुनना ध्यान से, however, the means to achieve the and yielding some positive side effect, यनि यह कह रहा है कि अगर हम लोग बात करें, कुछ return की, कुछ चीज़े नहीं लाने की, तो हाँ, वो कुछ चीज़े हमारे ले कर किया है, वो कुछ positive impact रहा, ठीके, तो जरा देखिए, क्या है positive impact, पहला point, commercial outlook of the farmers, farmers का commercial outlook बन गया, forced commercialization of agriculture, under the British rule, expose the subsistence farmers, to uncertainties to the market, समझो, हम उन्होंने, farmers को force किया, कि वो commercialization करें अपनी agriculture का, मतलब ऐसी crops ग्रो करें, जिसे कि वो Britain में बेज सकें, जिसे कि Indigo, ठीके, तो Indigo जब वो यहां से बेजेंगे, तो इससे अब farmers का, जब कभी पता है, आपको हमेशा फसल अच्छी नहीं होती, जब आपने फसल भुई, उसके बाद हो सकता है, कार्टे टाइम बहुत ज़्यादा बारिश हो गई, आकाल पड़ गया, बारिश ही नहीं होई, तो फसल खराब भी हो जाती है, तो उस टाइम में, इतनी फसल भी नहीं बस्ती थी farmers के पास, कि वो अपने घर के लिए, self-consumption के लिए उसको store करके रख सके हैं, उसको use में ले, तो उनके इस outlook को, British government ने change किया, ठीक है, क्योंकि उन्होंने क्या कहा कि, भी आप हमारा, आपका product हमें बेचो, ठीक है बेच दो, पैसा तो खराब नहीं होगा, पैसा तो पड़ा रहेगा, जब कभी आपकी फसल अच्छी नहीं हुई, तो आप पैसे से खरीच सकते हो बजार से, ठीक है, आगे, त्रू, बट इट अलसो लेट टो अग्रेजूल चेंज अन आउटलूक अफ़ फार्मर्स, इससे फार्मर्स के आउटलूक में भी चेंज आया, अब हुआ क्या, फार्मर्स जो थे, वो अपना डिसिजन ये लेटे थे कि मैं मेरे फील्ड में कौन सी क्रॉप ग्रो करूँ, तो बटा वो देखते थे प्राइजेस, कि बजार में प्राइस किसका जादा है, हम उसी को ग्रो करेंगे, मतलब उसी को हमारे, उसकी खेतिवाड़ी करेंगे, तो ये वाला उटलूग, जो है, वो फार्मर्स का, ब्रिटिश अर्स लेकर क्या है, ठीक है, एक पॉइंट, दूसरा पॉइंट, निउ अपॉर्चुनिटीटीज ऑफ एंपॉइमेंट में क्या है, spread of railways and roadways opened up new opportunities of economic and social growth, railway के आने से, roadway के आने से, कई तरीकी की नई opportunity हमारी economy और social growth, मतलब हमारा economic growth भी हुआ और social growth भी हुआ, आपने देखा कि railways के आने से, लोगों का distance कम हो गया, भी अपने पीछे positive impact पढ़े थे ला, वो सारे इसके point आ जाएंगे, roads के आने से भी हम आसानी से, लोग चाहिए और railways में भी लोग चाहिए, तो अच्छी employment of opportunities यहाँ पर create हुई, ठीके, इसके बाद हमारे पास आता है, control of famines, ठीके, famines को कैसे control किया, इसने बहुना rapid means of transported, facilitated rapid movement of food grain to the famine affected area, ऐसा area जहाँ पर जो है, अखाल पढ़ चुका है, तो वहाँ पर आप transport के जरी रेल्वे और रोट्स के थुरू, आप food grain को फटाफट पहुचा सकते हो, और famine को control कर सकते हो, ठीके, फिर है monetary system of exchange, Britishers यहाँ पर रूपी इंवेंट उन्हों नहीं किया, तो बोलता है, there was a transition from barter system of exchange to monetary system of exchange, Britishers ने पहले हम लोग चीज के बदले चीज लिया दिया गरते थे, farmers क्या गरते थे, मेरे केट में गेहू है, आपके पास चावल है, तो मेरे से गेहू ले लो और आपके बदले में चावल दे दो, पहले यह exchange system चला करता था, जिसे इन्होंने बदल दिया और monetary system को ले किया है, growth of monetary system of exchange, facilitated division of labor, अब जैसे ही growth हुआ monetary system का, यहीं monetary system grow होने लगा हमारी economy में, तो अब यहाँ पे labor class divide होगए, कि हम लोग काम करके पैजा कमाएंगे, specialization, large scale production, यह सब चीजे करने लगे, ठीक है, पहले तो large scale production भी नहीं करते थे, बहुए गयों गयों मैं क्या करूँगा, अगर किसी को भी चाहिए होगा, तो मेरे से आके ले जाएगा, किसी के पास कुछ नहीं होगा, तो भी आके ले जाएगा, तो वो केवल उतना यह growth करते थे, जितना उनके लिए चाहिए होता था, आई बस समझ में, तो monetary system से, large scale production भी possible हुआ, और last है, efficient system of administration, British government in India, had left a legacy of an efficient system of management, administration, this serve as a ready reference to our politicians and planners, समझो, हमने पढ़ा है न, हमारा जो India का constitution है, वो copy मारा है British government का, तो Britishers, एक legacy में हमें, ये देखा करके गए, कैसे आप किसी country को rule करते हो, कैसे आप country को administrate करते हो, तो उनका पूरा administration, हमें हमारे India को, उनी से gift मिला है, ठीक है, ये हमारे politician के लिए, और planners के लिए एक ready reference था, जो की, जिसके त्रूँ उन्होंने, administration करना start किया, हमारी country का, तो ये बस ये हमारा total पूरा chapter था, ये वाले topic के साथ, हमारा पूरा chapter complete हो गया, अब किसी को doubt हो तो पूछ लो,